फ्रेंड्स, तो सबसे पहले आपको बताता हूँ कि आप यहाँ पर एक ID card का फोल्डर मैंने बनाया है। तो आप देखिए, तो मैंने इस पर क्या किया है कि मैं आपको शो कराने के लिए, आपको दिखाने के लिए 20 फ़ोटो रखा हूँ, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, और एक अपना सॉफ्ट फाइल है जिस पे आप देख सकते हैं ID card में फ़ोटो नहीं लगा, नेम वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है, सिग्नेचर वगैरह। तो ये सबका हर एक कार्ड में कॉमन है, सेम रहेगा, तो इसलिए मैंने इसको फिक्स कर रखा है जेपीजी फाइल में, ठीक है। और उसके बाद में एक एक्सेल सीट है, तो मेन जो वर्क है अपना वो है एक्सेल सीट पे वर्क है, और एक्सेल सीट पे ही सारा काम होता है। तो आपको सबसे पहले एक ओपन एक्सेल सीट बनाना है। ये Photoshop का ही है, लेकिन चलिए पहले एक्सेल सीट बनाना है। तो एक्सेल सीट में यहाँ पर देखिए, जैसे name, gender, roll, father, class, add, address edit कर रखा है मैंने। मतलब अपने, मैंने आपको शो कराने के लिए कुछ मैंने यहाँ से सिस्टम जैसे बताने के लिए कि चलिए नेम हो गया, जेंडर हो गया, रोल हो गया, फादर हो गया, क्लास हो गया, ऐड हो गया और फ़ोटो हो गया। तो इस तरह से आपको जनरेट कर लेना है। ये आपको करने पड़ेगा क्योंकि Photoshop को आपको डेटा कहाँ से मिलेगा, वो तो अपने आप सोचेगा नहीं ना कि आपको कहाँ पर क्या टाइप करना है। या फिर आपके पास दो ऑप्शन है, चाहे तो आप एक्सेल में एक्सेल सीट बना लीजिए या फिर Photoshop में हर एक ऊपर टाइप कीजिए। तो हर Photoshop में हर एक ऊपर टाइप करना, फ़ोटो एडजस्ट करना, लेयर एडजस्ट करना, सेव करना बहुत मुश्किल है और मेहनत का काम है। सबसे आसान काम है यहाँ पर आपको एक्सेल में सीट तैयार करना। तो एक्सेल में करना क्या है, नेम सबको पहले लिख लीजिए, नेम के साथ में जेंडर मेल फीमेल क्या है, उसके बाद में रोल नंबर लिख लीजिए, फिर फादर नेम, फिर क्लास कौन सा है, उसके बाद एड्रेस क्या है और उसका फ़ोटो। तो चलिए यहाँ पे ये हो गया सीट। तो सीट आप ध्यान से देखिए कि इस पर नेम, जेंडर, रोल नंबर इस तरह से पूरा का पूरा एडजस्ट किया हुआ है सीट पे। और यहाँ पर समझने वाला चीज़ ये है कि यदि आप मान लीजिए कि जैसे कि आप यहाँ पर रोल नंबर लगाए हैं, तो रोल नंबर जैसे मतलब मान लो कि इकरा फातिमा का, फातिमा का मतलब रोल नंबर है R A one six four one zero one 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 zero जो मतलब जो कुछ भी रोल नंबर है वही रीनेम में इसका फ़ोटो के ऊपर रीनेम होना चाहिए। मान लीजिए इसका रोल नंबर यदि 10 है तो उसका फ़ोटो पे जो रीनेम होना चाहिए वो 10 ही होना चाहिए, कुछ और नहीं, तभी आपका फ़ोटो करेक्ट आईडी पे करेक्ट जगह पे जाके लगेगा। तो फ़ोटो पे रीनेम, तो आप ऐसा कीजिए कि जब आप फ़ोटो खींचते हो स्कूल में, कॉलेज में और कहीं कंपनी में, तो आप उसी टाइम में फ़ोटो का चाहे तो रीनेम कर लीजिए। यहाँ पे वहाँ पर सीरियल, तो कैमरे में सीरियल आता है, तो सीरियल के थ्रू आप नाम वहाँ पर नोट कर लीजिए और उसको रीनेम कर लीजिए सीरियल में, सीरियल को रीनेम में कन्वर्ट कर लीजिए।
आपको दो काम करने पड़ेगा इसमें, एक तो पहला एक्सेल सीट बनाने पड़ेगा और एक्सेल सीट के नाम के आगे आपको उस स्टूडेंट का फ़ोटो के ऊपर उसका रोल नंबर यहाँ पर लगाना पड़ेगा। रोल नंबर इजी रहेगा क्योंकि नाम यदि लगाते हैं तो नाम मिसमैच हो सकता है, क्योंकि एक नाम से क्लास में या कहीं भी दो लोग होते हैं तो रोल नंबर मैच नहीं करता। तो रोल नंबर यहाँ और रोल नंबर यहाँ। तो इससे क्या होगा कि आपका जो पूरा का पूरा एक फॉर्मेट तैयार होगा। तो इसमें देखिए मैंने क्या किया है, आप शायद देख के भी समझ जाएं। ये देखिए नेम, मेल, जेंडर का रोल नंबर, पिताजी का नाम, क्लास, एड्रेस, उसके बाद में रोल नंबर के साथ में डॉट जेपीजी लिखा है, क्योंकि मुझे इस व्यक्ति का, जैसे कि ये मतलब कि फ़ातिमा है, उसका मैंने इस पर फ़ोटो लगाना है, तो फ़ोटो कौन सा लगाना है, तो जो फ़ोटो जो रीनेम किया हुआ है मैंने यहाँ पे, तो उसका रीनेम तभी पता लगेगा ना कि हाँ इसी नाम का फ़ोटो उठाना है। तो, तो इसका डिटेल पे मान लीजिए कि इसका नाम, ID card, पिताजी के नाम पे यही फ़ोटो लगेगा, जो कि सेम टू सेम यहाँ से मैच कर रहा है। तो आपको चाहे तो नाम से मैच कराइए या फिर रोल नंबर से आपको मैच कराने पड़ेगा। तो इस तरह से एक सीट पूरा का पूरा तैयार है। और सीट बहुत आसान है, अपने मर्जी से यहाँ पर आगे पीछे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से सीट आप तैयार कर लीजिए, जिसमें आपको स्कूल से डेटा मिल ही जाएगा, जितना कि नाम, जेंडर वगैरह। तो चलिए अब इसको क्लोज कर देता हूँ। और जैसे कि हमने सेट तैयार किया है, तो इसमें सेट जब तैयार हो जाएगा तो आपको उसको सेव करना है। सेव करना है सेलेक्ट करके फाइल पे जाकर सेव एस, इसको सेव करना है एक अलग डॉक्यूमेंट में। यहाँ पे आपका होगा टैक्स फाइल में सेव करना है। टैक्स में आपको नॉर्मल टैक्स नहीं, अलग से टैक्स। देखिए टैब, टैक्स टैब डिलाइनमेंट डिलाइमेटेड पर क्लिक कीजिए, जो यहाँ पे डिलाइमेटेड हो उसी पे सेलेक्ट कीजिए। और यहाँ पर दो नंबर से फिर से मैं उसी डैश उसी डेस्कटॉप के जो फोल्डर है उसी फोल्डर में, क्योंकि एक ही फोल्डर में रख रहा हूँ ताकि आसान हो, और मैं इसको सेव कर देता हूँ। तो एक्सेल का पूरा सीट कंप्लीट हो चुका है और ये डॉक्यूमेंट और यहाँ पर सारे के सारे फ़ोटो, मतलब इतना काम आपको करने पड़ेगा ऑटोमेटिकली जनरेट करने के लिए, कार्ड जनरेट करने के लिए आपको Photoshop के लिए। तो इतना आपको सॉफ्ट कॉपी चाहिए Photoshop के लिए। तो ये हो गया। अब ओपन करते हैं Photoshop. तो Photoshop ओपन करते हैं, सी एस सिक्स मेरे पास है, तो आपके पास पी एस का कोई भी वर्जन है तो आप इसको यूज कर सकते हैं। बस आपको ऑप्शन कौन सा देखना है, तो आपके पास ऑप्शन में होना चाहिए इमेज पे जाकर varibels का। इमेज में जाकर आपको varibels का ऑप्शन है। यदि आपको सेवन में भी varibels का ऑप्शन मिल जाता है तो हो जाएगा, लेकिन सेवन में ऑप्शन नहीं है, आपको सी एस में वो ऑप्शन मिल जाएगा varibels का, तभी काम करेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट को डबल क्लिक करते हैं, डॉक्यूमेंट को डबल क्लिक करते हैं और ओपन करते हैं ID card फोल्डर में मेन सोर्स फाइल को। ये अपना डॉक्यूमेंट फाइल है। अब यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पर लेयर लगाना है। तो देखिए टैक्स ले लिए, नेम के आगे टैक्स लिखे। आप साइज़ अपने मर्ज़ी से सिलेक्ट कर सकते हैं, यदि 10 या फिर 8 जो भी सिलेक्ट करना हो आप 8 कर लीजिए। और यहाँ पे लिखिए नेम, नेम के आगे नेम, नेम सेलेक्ट कर लिए। इसको थोड़ा सा डाउन कर लीजिए, बराबर में रख लीजिए। यदि आपको बराबर में नहीं लग रहा है कि बराबर नहीं है तो आप यहाँ से लाइन ले सकते हैं और लाइन लेकर सबको एक साइज में रख सकते हैं। तो इससे आपका क्या होगा कि सबके सब बराबर लाइन में। अभी इसमें कोई एक्शन वगैरह नहीं जनरेट करना है, ये अलग ही सिस्टम है। तो यहाँ से आपको पूरा बराबर लाइन में सबके सब जाएगा। अब ये हो गया नेम। अब इस लेयर को सिलेक्ट करके नेम को और आल्ट और शिफ्ट दबा के इसको हम कर लेते हैं कॉपी। ऑटो लेयर हटा देते हैं यहाँ से, इसलिए दिक्कत हो जा रहा है क्योंकि ऑटो लेयर से बैकग्राउंड सेलेक्ट हो जा रहा था क्लिक करके। यहाँ से हमने एक सबके सबको बराबर पे कॉपी कर लिए हैं। अब ध्यान दीजिएगा इस जगह पे कि यदि इसको छोड़ दीजिए आप, ये इस पे क्या लिखे हैं उसे कोई मतलब नहीं। यदि आपके पास नेम के आगे नेम टाइप करना है तो आपको यहाँ पर नेम का वही स्पेलिंग डालना है जो कि आप अपना एक्सेल बुक पे है। तो चलिए मैं इसको रीनेम कर देता हूँ और रीनेम के इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को बराबर शो हो सके। और मैं एक्सेल सीट अपना ओपन करता हूँ। एक्सेल सीट ओपन कर लिया ताकि आप लोगों को पूरी तरह से शो हो सके। और Photoshop इसको थोड़ा सा डाउन करके रख लेता हूँ मैं, यहाँ से साइड करते हैं, रीनेम कर लीजिए क्लिक करके। पहला क्या है आप देख सकते हैं यहाँ पर N A M E, spelling बिल्कुल मत गलत कीजिएगा, यदि स्पेलिंग गलत कर दीजिएगा तो सही नहीं बनेगा। N A M E, N A M E बिल्कुल सही है, ठीक है। जेंडर में, जेंडर में जेंडर ही टाइप कीजिए, G E N D E R, G E N D E R, G E N D R. यदि यहाँ पर गलत है तो यहाँ गलत ही टाइप कीजिए, सही नहीं। उसके बाद नीचे वाला लाइन में आते हैं, यहाँ पे क्या टाइप है रोल नंबर में, यहाँ पे रोल नंबर में सिर्फ रोल टाइप है। और आपको यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि यदि आप रोल नंबर के साथ में स्पेस टाइप करके कोई नंबर लिखते हैं या फिर कोई ऐसा कॉमा वगैरह यूज करते हैं तो इस पर काम नहीं करेगा। तो आप कोशिश कीजिए कि सिर्फ दो ही तीन वर्ड लिखिए, यदि दस वर्ड लिखना तो दस वर्ड लिखिए, लेकिन स्पेस वगैरह ना हो और कॉमा वगैरह ना हो, नहीं तो ब्रैकेट वगैरह रहेगा तो काम नहीं करेगा। यहाँ पर सिंपल वर्ड यूज कीजिए, जैसे R O L double L roll, मतलब कि कॉमा वगैरह कुछ भी नहीं हो, स्पेस भी ना हो, सिंपल वर्ड हो। उसके बाद रोल के साम बाद में क्या आता है, रोल के बाद में है फादर। फादर नेम था, मैं आप लोगों के लिए सिंपली ऐसे सिंपल तरीके से वैसे बनाया हूँ, F A T H E R F A T H father. उसके बाद होता है क्लास, तो क्लास में मैं यहाँ पर एक्सेल सीट में जो एक्सेल सीट में है वही यहाँ पर लिखना है, class C L A double S class है। अब कोशिश कीजिए कि यदि यहाँ पर स्मॉल में लिखिए तो स्मॉल में लिखिए, या कोशिश कीजिए हर जगह स्मॉल में लिखिए, ज़्यादा कैपिटल वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है, तो उसमें आपको प्रॉब्लम ही होगा। बाकी जो वर्ड है नीचे जो आप जैसा लिखिएगा वैसा इस पर टाइप होगा। तो यहाँ पर यदि कैप्स लॉक ऑन ऑफ में है तो यहाँ पर कैप्स लॉक ऑन ऑफ में ही आएगा, समझिए कि यहाँ से कैप्चर होकर इस पर आएगा और हर एक कार्ड पे अलग अलग चेंज होकर आएगा। अब ये हो गया, अब रह गया एड्रेस। तो एड्रेस में क्या मैं यहाँ टाइप किया हूँ, ए डबल डी टाइप किया हूँ, तो सिर्फ यहाँ पर ए डबल डी ही टाइप करूँगा और कुछ नहीं टाइप करूँगा। अब उसको फुल स्क्रीन कर लेता हूँ। और यहाँ पर देखिए P H O T O photo लिखा हूँ, तो इसको भी बताता हूँ। चलिए अब मूव टू सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर और यहाँ पर सब एड्रेस क्लास, मतलब कि जो हम नाम लिखे यहाँ पर भी शो होना चाहिए अलग अलग नाम से लेयर। अब यह यहाँ पर क्लिक करके और बैकग्राउंड पर क्लिक करके एक न्यू लेयर लीजिए जिसका नाम रखिए फ़ोटो। क्लिक कीजिए यहाँ पे और इसको रखिए photo, P H O T O. यदि आप फोटो की जगह पे जेपीजी एक्सेल में लिखिए तो जेपीजी लिखिए, मतलब कि जो एक्सेल सीट पे आपका लिखा हुआ है यहाँ पर फोटो, ये फोटो जो नाम लिखा हुआ है X Y Z A B C D आओ माओ जो कुछ भी लिखा हुआ है फोटो के पास, तो यही यहाँ भी वही चीज़ लिखिए, मैच करना चाहिए एक to word, A to Z word. अब हो गया फोटो। फोटो के बाद में करना क्या, फोटो जैसे क्लिक करके आप यहाँ पर इसको लोकेशन डालना है, तो यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करके इस पर कुछ कलर फिल कीजिए, मतलब शिफ्ट एफ फाइव प्रेस करके बैकग्राउंड कलर है तो बैकग्राउंड कलर करके ओके कर लेता हूँ, कलर फिल हो गया। अब देखिए यहाँ पर बैकग्राउंड हल्का सा शो होता है, कलर फिल हो चुका है। अब अपना सारा के सारा डिटेल बन चुका है। अब इसको मैं क्लिक करता हूँ बैकग्राउंड पे, तो आप देख सकते हैं कि आपको यदि ऊपर नीचे की ज़रूरत है तो अपनी मर्जी से ऊपर नीचे कर सकते हैं। सिर्फ एक पहचानने के लिए, ट्रैक करने के लिए फंक्शन को नेम किया गया है। मैं अपनी मर्जी से यहाँ पर C tag computer एजुकेशन लिखा हूँ, नेम, जेंडर, फादर, उधर जो कुछ भी लिखा हूँ सिर्फ शो करने के लिए। यदि आपको मैटर यहाँ लाना है तो आप यदि ऐड को लेयर को आप यहाँ रख दीजिएगा तो यहाँ पे वो टाइप होगा, ज़रूरी नहीं कि इसके सामने ही हो।
जेंडर से इस जेंडर को Photoshop में कोई मतलब नहीं है। यदि ये जेंडर उठा के आप यहाँ पर लिख देते हैं तो हर एक कार्ड पे यहाँ पर बन के आ जाएगा, जेंडर लिखा के आ जाएगा। लेकिन सामने रखिएगा तब ना, हर एक कार्ड में सामने लिखेगा तब ना अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर हो गया, चलिए ठीक है, ओके। अब करना क्या होता है, अब हम मूव टूल को सिलेक्ट करते हैं, इसको कंट्रोल डी से जो सिलेक्ट एरिया शो कर रहा है इसको डिलीट कर देते हैं। अब हमें ऐड करना है, तो सबसे पहले इमेज पे जाइए, varibels पे जाइए और डिफाइन पे क्लिक कीजिए। डिफाइन पे क्लिक करके आपको करना होगा ऐड। तो आपके सामने एड्रेस में क्या शो होना चाहिए, इस पर लिख रहा है कि जहाँ पर आपने लेयर एड्रेस, जो एड्रेस लेयर है उसके ऊपर किसको प्लेस करना चाहते हैं, मतलब एक्सेल का कौन सा कॉलम को यहाँ पर रखना चाहते हैं, कौन सा कॉलम के वर्ड को यहाँ पर प्लेस करना चाहते हैं। तो आपको सब सेम टू सेम हमने बनाया है क्योंकि आपके सामने सो सेम किया है। बाकी आप चार पाँच छः बार दस बार इसको कीजिएगा तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आखिर वास्तविक है क्या। वैसे जल्दी समझ में नहीं आता, तो बाकी ध्यान से देखिए तो समझ लीजिए। तो हम सिंपल बनाने के लिए इसको ए डबल डी ही टाइप कर देते हैं, ठीक है। फिर यहाँ से नेक्स्ट क्लिक करते हैं, फिर क्लास में टेक्स्ट पे क्लिक करके क्लास क्लास, फिर नेक्स्ट क्लिक करके यहाँ पे फादर, फादर पे फादर, फादर, उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। फिर उसके बाद में रोल पे रोल ही लिखते हैं, रोल पे रोल। नेक्स्ट में क्या आता है, जेंडर, तो जेंडर पे जेंडर ही, जेंडर पे जेंडर। उसके बाद नेम आया, तो नेम पे नेम वाला ही कॉलम उठकर हर एक कार्ड पे लगे, इसलिए हमें नेम का ही चाहिए, यानी एम ही नेम। तो सब कुछ सेम सेम टाइप कर दिया और लास्ट में रह जाता है फ़ोटो। तो फ़ोटो पे क्लिक करके आप यहाँ पर फ़ोटो टाइप कीजिए, क्योंकि एक्सेल में हमने फ़ोटो के नाम से कॉलम बना रखा है। और यहाँ पर आपके सामने है फिल फिट कैसा रखना चाहते हैं, मतलब कि तो आप फिट कर दीजिए, क्योंकि आगे पीछे भी थोड़ा सा पिक्चर होगा तो आपको यहाँ पर एडजस्ट करके फिट कर देगा इस बॉक्स पे। तो फिट करने के बाद में ओके कर दीजिए, सब कुछ हो गया। आप देख लीजिए कोई और तो नहीं है, नहीं है, सब हो गया। फ़ोटो भी चेक कर लेते हैं, फिट है, फ़ोटो लगा, ठीक, ओके। अब हमें सब कुछ तैयार है। अब करना क्या है कि इमेज पे फिर से जाइए, varibels पे जाकर डाटा सेट पे क्लिक कीजिए। तो आपके सामने बता दूँ, आपको बता दूँ दोबारा कि, कि जब हम डॉक्यूमेंट बनाए थे तो हमने एक जो एक्सेल फाइल था उसको हमने document normal document text file में सेव किया था। तो इसको यहाँ इंपोर्ट करना है, क्योंकि एक्सेल फाइल को नहीं लेता, टेक्स्ट फाइल को ही इंपोर्ट करवाने पड़ेगा आपको। यदि चाहे तो आप एक्सेल में ना बना के डायरेक्ट टेक्स्ट में बना सकते हैं। यदि आप एक्सेल ना बनाना चाहें तो डायरेक्ट टेक्स्ट में बना सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा मेहनत लगेगा टेक्स्ट में बनाने में। एक्सेल में बनाना ईजी है, लेकिन जो Photoshop है वो सिर्फ टेक्स्ट को उठाता है, टेक्स्ट से ही कमांड को उठाता है, उसको एक्सेल से कोई मतलब नहीं है। लेकिन एक्सेल में बनाना ईजी है, इसलिए हमें एक्सेल में ही बनाना चाहिए।
तो अब यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं सेट फाइल पे, सेलेक्ट फाइल पे। डेस्कटॉप पे जो फाइल है ID card, इसमें देखिए दो नंबर का जो हमने सेव किया था एक्सेल वाला फाइल को टेक्स्ट फाइल में, इसको क्लिक करके लोड कीजिए और उसके बाद में ओके कर दीजिए। अब देखिए आप आपके सामने यहाँ पे सब शो हो रहा है। तो अब यहाँ से नेक्स्ट क्लिक करके थोड़ा आप यहाँ भी देख सकते हैं कि देखिए आप चेक कर लीजिए कि सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जैसे कि मतलब मैंने तो सिर्फ एक सिंपल आप लोगों को बताने के लिए मैंने डिटेल देखा नहीं कि लड़की की फ़ोटो है तो लड़का लिखा हुआ, लड़का फ़ोटो तो लड़की, मैंने नहीं देखा। बस मैंने देखा कि एक चीज़ आपको मैच करा के दिखाऊंगा बस, बाकी और कुछ नहीं। तो यहाँ पर शो करा कि फ़ातिमा का जो है फ़ोटो बिल्कुल सही आ रहा है। अब नेक्स्ट करके दो तीन कार्ड आप चेक कर सकते हैं। तो आपको डिटेल जब यहाँ पर सब कुछ सही शो कर रहा है तो आप यहाँ से ओके कर दीजिए और ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ से आप ओके कर दीजिए। ओके जैसे कीजिएगा अब सामने ये यहाँ पर आपका जो पिक्चर है वो हट जाएगा। इसका मतलब ये सोचिए कि काम नहीं कर रहा है, कर रहा है सब कुछ। आप सीधे जाइए फाइल पे, एक्सपोर्ट कीजिए और डाटा सेट्स फाइल पे क्लिक कीजिए। उसके बाद सेलेक्ट फोल्डर। तो ऐसा करते हैं कि डेस्कटॉप पे एक न्यू फोल्डर बना लेता हूँ मैं, एक न्यू फोल्डर, और यहाँ पे लिख देता हूँ four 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 के नाम से क्लिक करके और ओके करता हूँ। ठीक है, आप यहाँ से नेम वगैरह चेंज करने रहने दीजिए, शुरू में क्यों अपना ज़्यादा कंफ्यूज होइएगा। बस यहाँ से क्लिक करके और सीधे पीएचडी यहाँ रहने दीजिए और ओके कर दीजिए। आप थोड़ा देर वेट कीजिए, देखिए आपके सामने सारी फाइलें जनरेट हो रहा है। आपके एक्सेल के ऊपर और आपके रखे डॉक्यूमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कितना डॉक्यूमेंट रखा है और एक्सेल में कितनी लाइनें का सीट तैयार है। ठीक है, अब यहाँ से हो गया। अब इसको मिनिमाइज करते हैं और फोर फोर नाम का जो फोल्डर बनाया था इसके सामने आप देख सकते हैं कि कितना बना हुआ है। यदि आप ऐसा, क्योंकि ये पीएचडी फाइल है, शो नहीं कर रहा है, तो आपको शो करने के लिए इसको कट कर देते हैं, इसको अभी बंद कर देते हैं, Photoshop को भी बंद कर देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से क्लिक करते हैं Photoshop सेवन, क्योंकि Photoshop सेवन में शो कर जाता है। डबल क्लिक कीजिए, डेस्कटॉप पे जाइए, फोर फोर फोर, देखिए आपके सामने सारे के सारे फाइलें फोर फोर शो हो रहा है। और ये सारी की सारी फाइलें जो है पीएचडी फाइल है। तो पीएचडी फाइल को क्योंकि सेवन में ओपन कर रहे हैं इसलिए नो कर, करने पड़ रहा है, क्योंकि उसका जो लेयर्स और इसका जो फॉन्ट होता है मैच नहीं करता कभी-कभी। तो देखिए आपके सामने सबके सब अलग के अलग तैयार है, अलग अलग कार्ड बनकर। अब ये पीएचडी फाइल है, अब इसको जेपीजी में बनाना है तो यदि आप हमारा पिछला video देखिए, तीन नंबर जो है video उसमें देखिए, उसमें एक साथ में आपको पूरा का पूरा जेपीजी बन जाएगा। नहीं तो चलिए इसमें दो मिनट में आपको बता भी देता हूँ कि किस तरह बनता है। यदि आप चलिए सेवन खोल ही लेते हैं Photoshop. अब हमारे पास फाइल क्या है, तो सबके सब चलिए तो बन गया, लेकिन ये सबके सब पीएचडी में है। तो कन्वर्ट करने के लिए सिंपल तरीका है, देखिए पीएचडी में फाइल है और सब बन गया है, बीस के बीस कॉपी तैयार है। तो करना क्या है कि आप यहाँ से एक न्यू ले लीजिए, एक्शन पे जाकर एक्शन पे जाइए, यहाँ से क्लिक कीजिए न्यू एक्शन, कीजिए जेपीजी, यहाँ पर कोई फंक्शन सेलेक्ट कर लीजिए, एफ नाइन ही सेलेक्ट कर लेते हैं, रिकॉर्ड स्टार्ट, डबल क्लिक किए, बैकग्राउंड इसमें से फ़ोटो ओपन किए, एक ओपन। अब कुछ नहीं कर, कंट्रोल शिफ्ट एस करके यहाँ पर न्यू फोल्डर में जाकर ओपन करके इस पर सेव कर देते हैं, ओके। और इसको कर देते हैं कट, यहाँ से रिकॉर्डिंग कर देते हैं बंद। अब हमें क्या करना आपको पता ही है, फाइल पे जाना है, ऑटोमेशन पे जाना है, बैच फाइल पे, बैच फाइल पे फोल्डर को सिलेक्ट करना है, डेस्कटॉप पे रखे फोर फोर नाम का फोल्डर हमने सेलेक्ट कर लिया और सेकंड फाइल पे फोल्डर पर क्लिक करके यहाँ से सेलेक्ट चूज पे जाकर यहाँ पर जो दूसरा फाइल बनाया था न्यू फोल्डर, इसमें ओके करके और कुछ मत कीजिए, यहाँ पर रहने दीजिए, रीनेम वगैरह, चाहे तो रीनेम करना चाहते हो तो रीनेम कर लीजिए, ए बी सी डी में करना है ए बी सी डी में कर लीजिए और सीधा सब कुछ ठीक है। इस पर जो एक्शन है वो जे पी जी एक्शन है और यहाँ से ओके कर दीजिए, आपको थोड़ी देर में सबके सबको जे पी जी में कन्वर्ट कर देगा। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से तरीके से ID card जनरेट कर सकते हैं आप varibels ऑप्शन का यूज करके Photoshop सी एस में। तो ये प्रोसेस हो रहा है, पी एच डी फाइल है, बीस कॉपी है। तो फ्रेंड्स आपको दो तीन जगह इस पर बातों का ध्यान रखना पड़ेगा कि जब आप फ़ोटो खींचिए तो रोल नंबर तो आपको मिलेगा ही टाइप करने के लिए, लेकिन फ़ोटो खींचते समय ही आप इस तरह से कीजिए कि आपको उसी टाइम चाहे तो लिस्ट बना लीजिए फ़ोटो के सीरियल नंबर से, क्योंकि उस पर सीरियल नंबर होता है फ़ोटो पे, तो सीरियल नंबर से सीरियल नंबर बराबर नेम लिख लीजिए और उसी नेम के ऊपर उसका रोल नंबर टाइप करके एक्सेल सीट तैयार कर लीजिए। आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा एक्सेल सीट तैयार करने में और उसके ऊपर फ़ोटो के ऊपर रीनेम करने में, बस। उसके बाद में आपको कार्ड बनाने में कोई मेहनत नहीं है, बहुत ही आसानी तरीके से कार्ड बन जाता है। और यहाँ पर चेक करते हैं कि जो जेपीजी फाइल न्यू फोल्डर ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि जेपीजी में हमारा कार्ड बन चुका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ सारा कार्ड जनरेट हो चुका है। तो फ्रेंड्स बताइए कि आपको ये video कैसा लगा। यदि आपको जेपीजी कन्वर्ट करने वाले फंक्शन के बारे में नहीं पता कि किस तरह से बैच फाइल क्रिएट किया जाता है, ऑटोमेशन बैच फाइल क्रिएट किया जाता है, तो आप इसी हमारे चैनल पे Photoshop का पार्ट थ्री video अपलोड किया कर रखा हूँ, उसमें सारा सिस्टम अच्छी तरह से बताया गया है बैच फाइल के बारे में, तो उसका एक बार रिव्यू कर लीजिए, देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो बताइए कि आपको video कैसा लगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह का आपके लिए बेहतर से बेहतर video मैं लाते रहूं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए इस video में इतना ही और मिलते हैं अगले video में अगले सिस्टम अगले फंक्शन के साथ। ओके, जब तक के लिए बाय बाय।